हेलो व्हाट्सअप गाइस, आज हम देखने जा रहे हैं React Router in our React application. जी हाँ गाइस, सबसे पहले आप हमारे स्क्रीन पे देख सकते हो कि ये जो एप्लीकेशन आपको दिखाई दे रहा है इसको हम क्रिएट करेंगे थ्रू आउट दिस सीरीज, है ना। एंड लाइक आप देख सकते हो we have this home, we have this about. हालांकि अबाउट में कुछ है नहीं, बट आपको यहाँ पे अबाउट पेज दिखाई दे रहा है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड हमारा ये जो हेडर है एंड then हमारा जो फुटर है ऑलवेज सेम रहेगा। मूवीज़ पे अगर मैं चलता हूँ तो अभी आपने देखा on the top and top left side में आपने एक लोडिंग स्टेट देखा था। तो जब तक हमारे ये कार्ड्स लोड नहीं हो जाते तब तक वो आपको लोडिंग स्टेट दिखाई देगा एंड इस तरीके से आपको आपका कार्ड्स दिखाई दे रहा है। एंड ये टोटली एपीआई के थ्रू आ रहा है। And the best part is data, basically इस एपीआई के डेटा को गेट करने के लिए मैंने गाइस React Router ने एक नया तरीका हमें दिया है, सब कुछ मतलब React Router ने कर दिया। अब आपको यूज इफेक्ट, यूज स्टेट में जाके फंक्शन को कॉल करो, फेच एपीआई एंड ऑल, कुछ नहीं करना है, सब यूं चुटकी में हो जाएगा। वॉच now पे अगर क्लिक करूंगा तो आप देखो, आप यहाँ पे, हालांकि मैंने यहाँ पे डेटा लिखा नहीं है, ये जो पार्ट दिख रहा है यहाँ पे, तो ये जो है ये कहलाता है आपका dynamic routing. जी हाँ गाइस, तो थ्रू आउट दिस सीरीज आपको बहुत कुछ सीखने मिलने वाला है। वी हैव दिस मूवी का पाथ एंड then एक आईडी है एंड ये जो आईडी है वो इसको बिलोंग करता है। मैं वापस बैक जाता हूँ, मैंने लेट्स से ये कार्टून वाले टाइटेनिक पे मैं क्लिक कर देता हूँ, तो आप देख सकते हो लोड हो रहा टाइटेनिक वाला कार्टून। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो अभी थोड़ी देर पहले जो आईडी थी एंड इसकी जो ID totally they are different, समझ रहे हो। तो ये सारी चीज़ें dynamic routing आप कैसे कर सकते हो, क्योंकि यही तो चीज़ें जो आप अगर कभी चलोगे, लेट्स से आप कभी अमेजोन में जाते हो, ठीक है, अमेजोन में लेट्स से गाइस आपको ये पाँव रखने वाला, ठीक है, पाँव बेसिकली बैठते हो तो पाँव रखने वाला चाहिए ना। तो द मोमेंट मैंने उस पर क्लिक किया तो मेरे को सिर्फ अब उसी का ही तो पूरा डेटा आ रहा है ना यहाँ पे। तो सेम यहाँ पे भी तो वही हुआ, यहाँ पे भी वही हुआ। मैंने जब मैं मूवीज़ पे था, इतने सारे मूवीज़ में, चलो मुझे अब ये पार्ट टू को देखना है, इस तरीके से गया तो मुझे अब उस पार्ट टू का डेटा आ गया। अब आपको यहाँ पे लग रहा होगा अरे यहाँ पे तो कुछ डेटा है ही नहीं। सो गाइस यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, वंस आपको ये पता चल गया, अपनी इमेज ला दिया, बाकी क्या है, बाकी टाइटल, आपका ईयर, एक्टर, पैक्टर, जो लिखना है लिख दो। लाइक वो तो बच्चों वाला काम हो गया ना। मेन तो ये कि ये आप फंक्शन कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो, ये सारी चीज़ें। एंड सिर्फ इतना ही नहीं, अगर आप चलो फिलहाल यहाँ पे तो मैंने वो एक्टिव लिंक को एक्टिवेट नहीं किया हुआ है, बट वो आपको मिलने वाला है। दूसरा एक और चीज़, अगर कोई कुछ भी उल्टा फुल्टा लिखता है तो हम फोर जीरो फोर एरर पेज दिखाएंगे। बताना चाहूँगा गाइस, अभी तक मैंने इसको प्रॉपर एकदम अच्छी तरीके से इसका जो डिज़ाइन है, यूजर इंटरफेस, उसको इम्प्लीमेंट नहीं किया है, बट हाँ बाकी फंक्शनैलिटी सब बराबर है। अब आप यहाँ पे go back to home page, तो वो मैं पीछे कैसे चला गया वो भी आपको React Router दे रहा है। एंड ये जो एरर पेज मैंने अभी बनाया वो भी React Router आपको यूँ चुटकी में दे रहा है। मतलब इतने सारी चीज़ों के लिए अब आपको कुछ भी नहीं करना है, लाइक like, सब आपको React Router इतना ऑसम हो गया है ना गाइस, मज़ा आ जाएगा, ठीक है। तो गाइस हम जो करेंगे उस वर्जन 6.4 है वो चेंज हो चुका है। एंड uh, कुछ आपको अब वो इस तरीके से दिखाई दे रहा है। मैं इसको एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ ये क्या है एंड then मैं आपको दिखाता हूँ कि हम इसको कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले what is React Router. React Router क्या है गाइस? ये एक जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क है। जी हाँ guys, React Router and then जो React है they are totally different, they are totally independent. अब आप ये मत सोचना कि ये तो React है, नहीं, React भी जावास्क्रिप्ट का एक फ्रेमवर्क है एंड React Router जो है या React Router DOM भी आप इसको कह सकते हो, वो भी जावास्क्रिप्ट का एक फ्रेमवर्क है। ये जो फ्रेमवर्क है इसका काम है to implement dynamic routing in your web application and mostly in our React web application. तो दैट्स द रीजन वाई इसके कारण आपका ये जो सिंगल पेज एप्लीकेशन हम React को बोलते हैं वो हम इंप्लीमेंट कर सकते हैं with the help of this particular framework जिसका नाम है React Router. I hope doubt clear हो गया होगा। आप में से बहुत का कमेंट है कब React खत्म होगा, कब React, भाई ऑलमोस्ट React हम खत्म कर चुके हैं। अब जो भी हम React की जो क्वेरी है या जो Redux toolkit, RTK या React Router, ये सभी क्या इंडिपेंडेंट है। React के एप्लीकेशन को और ईजी करने के लिए ये डिफरेंट डिफरेंट फ्रेमवर्क या लाइब्रेरी हम इसमें यूज़ करते हैं, ठीक है। तो I hope आपको पता चल गया होगा React Router it's totally different, आप इसको किसी और के साथ भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, सिर्फ React के साथ ही यूज़ करना ऐसा कुछ नहीं है। बट हाँ, React में 110% हम इसी का ही यूज़ करते हैं एंड वर्जन 6.4 के ऊपर उन्होंने चेंज कर दिया है, जहाँ पे अब आप देख सकते हो वी हैव वन राउटर, ठीक है, जिसका नाम है क्रिएट ब्राउजर राउटर। पहले ये नहीं था, इससे पहले वाले में आपने ये नहीं देखा होगा, हम एक पेरेंट में रूट लिखते थे एंड then बॉटम पे भी उसके अंदर child root, root path element, root path element, ये हम करते थे। बट यहाँ पे रूट ना पुट ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे, समझ रहे हो आप, ऐसा कुछ भी नहीं। नाउ इट्स टोटली ऐसा लग रहा है कि एक जावास्क्रिप्ट है ये, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, बस इतना ही आपको करना है। क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। First we need to create a router. हमें एक बेसिक अपना रूट जो है उसका सेटअप करना है, जहाँ पे हमारा आ, अगर किसी को अबाउट पेज पे जाना है तो क्या यूआरएल होना चाहिए, अगर किसी को मूवी पेज पे जाना है तो क्या यूआरएल होना चाहिए, अगर होम पेज पे उसको विजिट करना है तो क्या यूआरएल होना चाहिए, कॉन्टैक्ट के लिए क्या होना चाहिए। तो वो जो रूट है वो हमें डिफाइन करना पड़ता है। वो हम कैसे डिफाइन करते हैं with the help of this create browser router. बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। हम अपने वेबसाइट को कहाँ होस्ट करते हैं? सर्वर में। हम अपने वेबसाइट को कहाँ देखते हैं? ब्राउजर में। मुझे React की मदद से क्या बनाना है? रूट क्रिएट करना है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये कि अगर आपको ब्राउजर पे एक रूट क्रिएट करना है अपने वेब एप्लीकेशन के लिए, तो इन्होंने बोल दिया क्रिएट ब्राउजर राउटर, मतलब ब्राउजर के लिए जो रूट आपको क्रिएट करना है क्रिएट कीजिए, क्रिएट ब्राउजर राउटर। इतना ज़्यादा सिंपल, मतलब इन्होंने बहुत easy to easy to understand वाला कर दिया, ठीक है। एंड एक चीज़ ध्यान रखना, now it's your array of an object. यहाँ पे आपके uh, देख सकते हो स्क्वायर ब्रैकेट से, and then this is your first link, this is your second link. ये बेसिकली आप डायरेक्टली यहीं पर ही होम का पूरा स्ट्रक्चर डिफाइन कर सकते हो, बट ये तरीका हम नहीं करेंगे, मैं यहाँ पे कंपोनेंट कॉल करके बताऊंगा, ठीक है। या इतना चलो आपको आइडिया आ गया, राइट। तो मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको बताता हूँ जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड this is ये वाला पार्ट, ठीक है। Now we have a router provider. ये एक आपका कंपोनेंट है जो कॉन्टेक्स्ट एपीआई की तरह वर्क कर रहा है, जहाँ पे कॉन्टेक्स्ट एपीआई का क्या काम था, like we have one global store, यहाँ पे आपका सारा डेटा एंड जो छोटे मोटे कंपोनेंट होते थे, आई मीन होते थे, वो क्या करते थे, यहाँ से डेटा गेट करते थे, राइट। अब उसी तरीके से जो ये राउटर प्रोवाइडर है ये क्या कर रहा है, ये बता रहा है भाई हमारे React एप्लीकेशन में कितने लिंक्स है, यूजर कब किस पेज पे रिक्वेस्ट कर रहा है जाने के लिए, या रिडायरेक्ट हो रहा है या बैक का बटन प्रेस कर रहा है, वो सारा डेटा मैनेज कौन करता है, आपका राउटर प्रोवाइडर। एंड वो कैसे करेगा, with the help of this props, router props. And उसके अंदर ये देखो मैंने एक राउटर करके पास किया हुआ, मैंने नहीं इन्होंने। तो ये जो राउटर है ना, ये कुछ नहीं आपका ये है, ये देखो ये वाला जो राउटर है वो यहाँ आपको पास करना पड़ता है इस जगह पे, बस खत्म, इतना ही है। क्रिएट ब्राउजर राउटर की मदद से आपको एक बेसिक सेटअप बनाना है एंड वो जो ऑब्जेक्ट आपने बनाया एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट, उसको आपको राउटर प्रोवाइडर में एज एन राउटर की वैल्यू पास कर देना है, खत्म। This is it. ये है आपका React Router. अब हम इसको कंप्लीटली प्रैक्टिकल करके देखेंगे। एंड बताना चाहूँगा गाइस कि ये जो एक वेबसाइट आपको दिखाई दे रहा है, ये मेरा वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट कोर्स जो मैंने क्रिएट की थी उसका है। उसी को ही मैंने React में कन्वर्ट करने की कोशिश की है। दो मैंने यहाँ पे प्रोडक्ट्स रखे थे, जैसे ये इस तरीके से है ना, एड टू कार्ट, देखो यहाँ पे फिर हम कार्ट में जा सकते हैं, सेम प्रोडक्ट्स में भी हम जाके उसको भी यहाँ पे add to cart and all वो सब सारी चीज़ें कर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड ये आप देख सकते हो मेरा वर्ल्ड बेस्ट जावास्क्रिप्ट का जो कोर्स था, part one, part two and this is your part three. पाँच घंटा गाइस, सिर्फ पाँच घंटा दीजिए अपनी लाइफ की मुझे, आपको पूरा आइडिया आ जाएगा। अच्छा H T M L, C S S, JavaScript की मदद से हम एक कंप्लीट eCommerce वेबसाइट कैसे बना सकते हैं। मैं ये नहीं बोलता ये कंप्लीट है, बट एटलीस्ट इतने सारे फंक्शनैलिटीज़ है, इतने सारे फिल्टर्स, रिड्यूस, you know, आपका map method, for each, for loop, conditionals, इतने सारी चीज़ें यहाँ पे हमने यूज़ की है ना, आपको मज़ा आ जाएगा। ओ my God, अच्छा ऐसे काम करता है। एंड एक बार आपको पता चल गया कि जावास्क्रिप्ट में हम उसको कैसे बनाते थे, अगर आप, आप उसको React में बनाना हो तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तब आपको और मज़ा आ जाएगा, है ना। तो ये आप देख सकते हो मैंने React में इसको बनाया हुआ है। ऑलराइट, तो गाइस अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिए, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब, लाइक, शेयर एंड जो कमेंट है मुझे बहुत मोटिवेट करता है, ठीक है। तो I hope आपको सब आइडिया आ गया होगा क्या है क्या नहीं है, ठीक है। अब सबसे पहले हमें इसको इंस्टॉल करना है एंड uh, ये जो मेरे React के प्लेलिस्ट को उसको चेकआउट नहीं किया तो जरूर चेकआउट कीजिएगा, यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है। नाउ आज का वीडियो इट्स टोटली डिफरेंट, दो हम React के साथ ही काम करेंगे, लेकिन ये जो है फिर से बताओ एक अलग फ्रेमवर्क है, React का पार्ट नहीं है, ठीक है। ऑलराइट, तो अब मुझे क्या करना है, तो guys for today's video basically अब ये React Router वाला जो पार्ट है React का ही सीरीज है, बट एक अब डिफरेंट सेक्शन है ना ये, तो मैं एक न्यू React एप्लीकेशन को क्रिएट करने वाला हूँ।
It's super duper easy, N P M create Vite at the rate latest. Obviously हम यही करते हैं। आपको एक नाम देना पड़ेगा प्रोजेक्ट का, मैं दे देता हूँ React अंडरस्कोर राउटर, सिर्फ React underscore router underscore version six लिख देता हूँ, क्योंकि हमें मालूम है कि वर्जन 6.4 के साथ हम खेल रहे हैं React एंड then JavaScript, ठीक है। अब मेरा जो सीरीज़ है वहाँ पे तो मैंने आपको बर्न के थ्रू करके बताया था, बट यहाँ पे फिलहाल आपके लिए ईजी हो बोल के मैं N P M install and then N P M run dev यही करने वाला हूँ। एंड लेकिन सबसे पहले मुझे ये जो प्रोजेक्ट है उसके अंदर जाना पड़ेगा, ठीक है। So C D C D and project के अंदर एन पी एम इंस्टॉल कर देता हूँ। तो गाइस जब तक मेरा ये एन पी एम इंस्टॉल हो रहा है, मैं बताना चाहूँगा कि आप React Router डोम को बहुत ईजिली इंस्टॉल कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो we have this N P M package, directly आप यहाँ पे कॉपी कर सकते हो, और एल्स यहाँ पे we have this tutorial का ऑप्शन, बॉटम पे अगर आप आते हो then यहाँ पे भी आपको बहुत ईजिली पूरा बता रहा भाई क्या करना है। पहले सी डी चेंज डायरेक्टरी जाओ, फिर ये देखो यहाँ पे आपको आपका कोड दिखाई दे रहा है। मतलब ऑलरेडी इन्होंने बहुत अच्छे तरीके से सब कुछ बताया हुआ। ऑलराइट, ये चलो हमारा इंस्टॉल हो गया। वंस अगर इंस्टॉल हो गया है तो पैकेज डॉट जेसन फाइल पे मैं लेके जाना चाहूँगा। हमारा ये जो React सीरीज है वो हम वर्जन 19 में कर रहे हैं, बट एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, आज हमारा काम React से नहीं है, React Router से है। तो वर्जन 19 हो या वर्जन 18 हो, it doesn't matter. And if you want to convert इसको भी वर्जन 19 में, then I highly recommend please check out मेरा ये React सीरीज का जो पार्ट uh, टू वाला जो वीडियो था, ठीक है, ये वाला जो वीडियो आपको दिख रहा है, this one, ये इंस्टॉलेशन वाला जो पार्ट है, React इंस्टॉलेशन, एंड इस पे ही मैंने आपको वर्जन 19 आप कैसे कन्व आई मीन इंस्टॉल कर सकते हो बताया है। आप इसको इंस्टॉल करके फिर आप इंस्टॉल कर लीजिए। फिलहाल मैं अब इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पे आता हूँ, फिर वापस इसको मैं क्लियर कर रहा हूँ। देखो N P M install react hyphen router hyphen dom, आप बहुत क्लियरली देख सकते हो। फिलहाल अभी यहाँ पे तो इंस्टॉल नहीं है ये, फिलहाल we have only two dependencies, React and then React DOM. ये है अब आपका React Router and then DOM. Within a few second and boom guys see आपका React Router डोम यहाँ पे आ गया। दो हम क्लेम कर रहे हैं 6.4 एंड उसके ऊपर, बट करंट uh, जो स्टेबल वर्जन चल रहा है, आई मीन चल रहा है, that is your 6.26.0, but हम 6.4 वाला ही काम करेंगे, don't worry, ठीक है। सो इसको क्लियर uh, कर देता हूँ मैं एन पी एम, ठीक है, रन एंड then Dev. चलो सही है, आ, मेरा एक काम हो गया। पैकेज डॉट जेसन फाइल को मैं हटाता हूँ। Source app dot J S X है, app dot C S x उसको मैं हटा रहा हूँ। We have index dot C S उसको भी मैं हटा रहा हूँ। App dot J S x पे मैं आऊँगा, ठीक है। अब app dot J S x पे ही हमारा सारा खेल है, कैसे मैं आपको बताता हूँ। So const we have a app Return H one hello React touter नहीं भाई राउटर है ना, हेलो React Router, परफेक्ट, ठीक है। अब इसको हमें एक्सपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है, and we have our app, perfect, ठीक है। तो अब हमें ऐप, तो बेसिकली ये तो मेरा काम हो गया, एंड यहाँ पे हमें कुछ करने की नीड नहीं है क्योंकि by default we have app पहले से ही यहाँ पे इंपोर्ट करके रखा गया है, ठीक है। मेन डॉट जेएसएक्स को हमें छूने की भी नीड नहीं है। आज हमारा पूरा खेल खाली ऐप डॉट जेएसएक्स फाइल के साथ होगा। अब अगर मैं यहाँ पे आता हूँ एंड uh, इसको अगर मैं रन करता हूँ तो I guess seven four पे, ओके, सो ये आपके सेवन फोर पे रन कर रहा है, so seventy four, all right, perfect. See hello React router, मतलब मेरा ये React एप्लीकेशन इंस्टॉल हो गया परफेक्टली, ठीक है। नाउ आज हमारा फर्स्ट uh, काम होगा to create a basic route setup for our React application, ठीक है। इसका क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि uh, मैं यहाँ पे चलता हूँ, ठीक है। लेट्स से मुझे कॉन्टैक्ट पेज पे जाना है, तो देखो एक तो सिंपल तरीका है कि मैं कॉन्टैक्ट पे क्लिक कर दूंगा, मैं कॉन्टैक्ट पेज पे आ जाऊंगा, मैं वापस बैक टू होम पेज जा रहा हूँ। दूसरा तरीका होता है यूआरएल में फॉरवर्ड स्लैश then हम कॉन्टैक्ट टाइप करते हैं इस तरीके से, तो भी मैं आ जाता हूँ। तो ये यूआरएल वाला जो पार्ट है ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि पहले लोग ऐसे ही काम करते थे बहुत पहले, बट सबसे पहले हम ये यूआरएल में जो अपना रूट है उसको सेटअप करेंगे, एंड वंस ये सेटअप हो जाता है then आगे वाले वीडियो में मैं ये बताऊंगा ये जो हेडर वाला पार्ट है इसको आप कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो। आगे बहुत कुछ आपको सीखने मिलेगा, तो थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए। जस्ट मैं जितना सिखाता हूँ उसको आप अच्छे से सीखिए, प्रैक्टिस कीजिए, लगे तो और उसको एडवांस तरीके से करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। एंड हाँ, ये जो मेरा React प्रोजेक्ट इसको जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत मेहनत की थी गाइस मैंने, लिटरली बाईस घंटे की वीडियो है ये मेरा जावास्क्रिप्ट, कहीं नहीं मिलेगा फ्री में आपको, ठीक है। ऑलराइट, तो देखिए, तो आ, इसको मैं यहाँ पे चलता हूँ। सबसे पहले we need to create a basic route setup for what our React application. कैसे करना है? सो कॉन्स्ट, ठीक है, जो भी हमारा सेटअप होगा मैं राउटर को पास कर दूंगा। हम अपना राउटर क्रिएट करेंगे कैसे? With the help of create, बताओ ब्राउजर, बताओ राउटर, परफेक्ट, ठीक है। देखो इतना मेरा काम हो गया है। ऑब्वियसली इसको वी नीड टू इंपोर्ट, ठीक है। सो कॉपी कर रहा हूँ, थोड़ा सा कम जूम कर देता हूँ। Import create browser router from way from our React router DOM, ठीक है, परफेक्ट, ठीक है। ध्यान से देखना, ये तो आपका चलो काम हो गया। अब इसके अंदर हमें एक एरे पास करना है, so square bracket enter press करना है। अब जितना भी आपको रूट सेटअप करना है, लेट से आपका होम का एक रूट होगा, आपका अबाउट का एक रूट होगा, तो हर एक के लिए एक इंडिविजुअल ऑब्जेक्ट्स आपको क्रिएट करना है। एंड इस ऑब्जेक्ट में आपको सबसे पहले पाथ डिफाइन करना है कि कोई अगर इस पर्टिकुलर पाथ को टाइप करता है ऑन यूआरएल तो वो किस पेज पे रिडायरेक्ट होना चाहिए। तो ये, ये जो फॉरवर्ड स्लैश है आपका एक डिफॉल्ट रूट होता है, it means like Thapa technical dot com, Thapa technical dot shop, ठीक है। सो पाथ एंड एलिमेंट, अब आपको यहाँ पे एलिमेंट मतलब आपका कंपोनेंट, आपका फाइल, कि जब भी कोई इस पर्टिकुलर रूट को टाइप करता है तो उसको कहाँ रिडायरेक्ट करना है, मुझे मेरे होम पेज पे। I know अभी तक मैंने होम पेज नहीं क्रिएट की है, बट I, मैं जस्ट आपको आइडिया दे रहा हूँ। अब इसी को ही मैं कॉपी करूँगा, ठीक है। अब लेट से किसी को अबाउट पेज पे जाना है तो अबाउट, एंड ऑब्वियसली अगर किसी को अबाउट पेज पे जाना है तो वो सर्विस या कॉन्टैक्ट तो नहीं लिखेगा, वो क्या लिखेगा, अबाउट ही लिखेगा ना, तो पाथ हमारा अबाउट हो जाएगा, ठीक है। एंड, uh, अब ठीक है, कॉपी करता हूँ, इट्स अ मूवी, ठीक है। तो ऑब्वियसली अगर कोई मूवी पेज पे जाता तो वो मूवी ही टाइप करेगा। किसी को अगर कॉन्टैक्ट पे जाना है, ठीक है, तो वो कॉन्टैक्ट ही टाइप करेगा, राइट। I hope आप अब आई मीन अब आपको लगा होगा अरे यार ये तो कितना बच्चों वाला है। जी हाँ गाइस, ये सिंपल ही है। It just आपको समझना जरूरी है कि object, array of an object क्या होता है, ऑब्जेक्ट के साथ कैसे खेलना है, की एंड देन वैल्यू क्या होती है। बहुत सभी लोग गलती से यहाँ पे इक्वल टू कर देता है, वो बिल्कुल भी नहीं करना है। एंड बहुत सारी चीज़ें कि आपको कॉमा देना जरूरी, बहुत सारे लोग गलती से सेमी कॉलम दे देते हैं। तो छोटी छोटी चीज़ें जो आपको समझना जरूरी है। एंड वंस जब आप रूट क्रिएट कर लेते हो तो ये जो, अ, एग्जैक्ट राउटर है जिसके अंदर सारा आपका रूट है, अब उसको क्या करना होगा, आपको यहाँ पे रिटर्न करना पड़ेगा, ठीक है। एंड हम कैसे करेंगे, with the help of router, uh, provider component. आप इसको एक फंक्शन भी कह सकते हो, ठीक है, इस तरीके से। एंड, uh, बाय the way हम डायरेक्टली इसको सेल्फ क्लोजिंग टैग बना सकते हैं इस तरीके से। एंड यहाँ पे एक प्रॉप्स है जिसका नाम है राउटर, एंड यहाँ पे ये राउटर आपको पास कर, दिस इज इट। तो ये कहीं ना कहीं ये अगर आप देख रहे हो तो आपको कॉन्टेक्स्ट एपीआई वाली फीलिंग आ रही होगी, जहाँ पे we have a auth provider, context provider, and यहाँ पे हम वैल्यू लिखते थे एंड उसके अंदर जितने भी डेटा है जो डिफरेंट डिफरेंट पेजेस को चाहिए रहता था वो हम यहाँ पे पास करते थे, कोई भी एक्सेस कर सकता था। अब यहाँ पे सेम वही फंडा है, it just data के बदले ये जो रूट है ना उसको अब कोई भी एक्सेस कर सकता है, कोई भी चिल्ड्रन एप्लीकेशन हो वो, हाँ भाई मुझे कॉन्टैक्ट पे जाना है तो कॉन्टैक्ट, हाँ भाई मूवी पे जाना है तो मूवी, सिंपल, बस इतना ही है। अब बस मुझे करना होगा तो ये होम, अबाउट, ये सारे पेजेस क्रिएट करने हैं। सो अब ये इंपॉर्टेंट है, like we have this source, right. तो सोर्स के अंदर ही हमारे सारी चीज़ें होती है। तो मैं क्या करूँगा, अब यहाँ पे सोर्स के अंदर मैं एक, एक न्यू फोल्डर क्रिएट करूँगा जिसका नाम होगा पेजेस या पेज, पेजेस ही कर देते हैं या पेज या पेजेस कुछ भी आप कर सकते हो। उसके अंदर मैं चलूँगा तो दो मैंने पेजेस के अंदर गया, बट अब उसके अंदर जो मैं फाइल क्रिएट कर रहा हूँ उसका फर्स्ट लेटर मैं कैपिटल रख रहा हूँ, क्योंकि React is all about your component. दो ये एक पेज है बट आप इसको एक कंपोनेंट भी कह सकते हो। आ, फिर we have about dot J S X, J S X, ठीक है। सो मैं यहाँ पे चलता हूँ, कॉन्स्ट, एक्सपोर्ट पहले ही कर देता हूँ यहाँ पे। सो मूवी, एक सेकेंड, यहाँ पे चलते हैं, we need to return H one, मैं लिख देता हूँ मूवी पेज, ठीक है, ऑलराइट, ठीक है। इसको मैंने कंट्रोल एस सेव कर ली, इसको मैं कॉपी कर रहा हूँ, होम पे चल के पेस्ट, कंट्रोल एस सेव की, यहाँ पे मैं कर देता हूँ होम, कंट्रोल एस सेव, ठीक है। अबाउट पे चलता हूँ, कंट्रोल डी, ये अबाउट है तो अबाउट पेज, ठीक है, कंट्रोल एस सेव। कॉन्टैक्ट पे चलता हूँ, कंट्रोल डी, We have a contact contact page, this this is it, हमारा काम हो गया है। अब खाली मुझे कंट्रोल एंड स्पेस प्रेस करना है, मेरा ये होम जो है इंपोर्ट हो गया। अबाउट मूवी को इस तरीके से करना है and we have our contact and मेरा एक कॉन्टैक्ट हो गया। तो कितनी ईजिली हमने हमारा जो एक बेसिक रूट होता है एक React एप्लीकेशन का वो क्रिएट हो गया। अगर आपको एक पोर्टफोलियो वेबसाइट या एक स्टैटिक वेबसाइट या सिंगल पेज एप्लीकेशन क्रिएट करना है, देन ये जो सेटअप है it is more than enough, आपका काम हो चुका है। कैसे मैं आपको बताता हूँ। मैं अगर यहाँ पे आता हूँ, so this is our home page, right. मैं अगर यहाँ पे टाइप पेज लिख देता हूँ about, so three two one and boom guys, आपका अबाउट पेज आ गया। अब उसी तरीके से लेट्स से मुझे कॉन्टैक्ट चाहिए, आपका कॉन्टैक्ट पेज आ गया। उसी तरीके से लेट्स से आपको मूवी का पेज चाहिए तो आपका मूवी पेज आ गया। तो दो अभी आपको वो कुछ बेसिक सा लग रहा, बट एट द एंड कुछ वो आपका ऐसा हो जाएगा, मतलब ऐसा हम बना देंगे। आप इसको टेंशन नहीं लेना कैसे हम करेंगे, आप बिल्कुल चिंता मत लीजिए। बट फिलहाल कुछ वीडियो में आप बस ये समझिए कि हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, फंक्शनैलिटी। क्योंकि अभी ये जो दिख रहा है उसको अगर मुझे ऐसा बनाना हो, भाई ये तो कोई भी बना लेगा, जिसको H T M L C S S आता है वो आराम से बना लेगा, क्योंकि इसमें H T M L C S S ही है, React कुछ भी नहीं है इसमें। इट जस्ट कंपोनेंट को अलग अलग रखा है, बाकी सब H T M L C S S ही है, ठीक है। ऑलराइट, तो या गाइस दिस इज इट. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। आई होप आपको पता चल गया होगा कि React Router DOM एक टोटली सेपरेट जावास्क्रिप्ट फ्रेमवर्क है जो हम React एप्लीकेशन में यूज़ करें टू इम्प्लीमेंट dynamic routing. बाकी मैं कुछ नहीं बोलूँगा अभी इस पर क्योंकि बहुत सारे नए नए चीज़ें इन्होंने दे दी है, तो मज़ा आ जाएगा। तो गाइस कल की वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा जो ओल्ड तरीका था इसको क्रिएट करने का, उसको हम कैसे कर सकते हैं, मैं आपको कल के वीडियो में बताऊंगा। ऑल राइट, सो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा let me know in the comment section. क्या आपने बेसिक रूट सेटअप कंप्लीट हुआ या नहीं, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, डन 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 बोल के, ठीक है। एंड गाइस अभी तक आपने हमारे चैनल Thapa Technical को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर दीजिएगा, क्योंकि मैं डेली ऐसे ऑसम वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। बिलीव मी कहीं नहीं मिलने वाला इतना लेटेस्ट अप टू डेट, तो आ, मैं नहीं चाहता आप इसको मिस कीजिए, ठीक है। ऑलराइट गाइस, मिलता हूँ कल की वीडियो में। Till then guys, thank you so much, take care.